नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चेनल टीच सुरच दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रियलमी C61 फोन में बल्टरी की आइकान को चेंज कैसे करें तो गाइज उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को आन करना होगा गाइज आप अपने फोन की शेटिंग को आन करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटाफिश ओपन हो जाएगा आप यहां से थोड़ा सा स्कोल अप करेंगी आपको देखें यहां पर एक option मिल जाएगा notification status bar का आप notification status bar वाले option पर क्लिक करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा आपको यहां पर status bar का option मिलेगा आप इस पर क्लिक कर देना यहां पर आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस open होगा जो कि time, notification icon, battery style और battery percentage का option मिल जाएगा आप यहां पर notification icon पर क्लिक करना यहां पर आपको देखें बैटरी की design मिल जाएगी horizontal, vertical, low और do not show आप किसी पर क्लिक करके आप देख सेकते हो हमारी battery यहां पर उपर कुछ इस प्रकार से change हो जाएगी low पर क्लिक कर देंगे तो उसके बाद हमारी battery कुछ इस प्रकार से यहां पर होगी और do not show में सिर्फ हमारा percentage होगा और वहां पर कुछ नहीं होगा तो guys, चलिए हम आपको आधर में बताते हैं यहां पर बैटरी की style में हो गया अब आप देख सकते हो यहां पर हमारी battery percent है तो कुछ इस प्रकार से यहां पर हम बोज़ेगा inside battery icon जो battery के अंदर आप देख सकते हो 100% दिखाता है तो वह कुछ इस प्रकार से हो जाएगा outside battery icon बैटरी के बाहर आप देख सकते हो आपका कितना percent phone charge है और do not show पे आप क्लिक करेंगे तो सिर्फ आपकी battery show होगी और वहां पे कितना percent charge है वो नहीं show होगा तो guys कुछ इस प्रकार से आप अपने phone में battery की icon को change करना चाहते हो तो आप कर सकते हो I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को subscribe जुरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन next topic, next video तब तक के लिए बाए टेक ही